परम आदरणीय धर्मगुरुगण, अन्य सम्मानित अतिथि और सुधी श्रोतागण, आज हम सामान्य भाषा में जिसको लाल बाग चर्च कहते हैं उसका स्वर्ण जयंती उत्सव मना रहे हैं। इस मौके पर आयोजकों ने मुझे अपने विचार व्यक्त करने के लिए अवसर प्रदान किया, यह मेरा सौभाग्य है और मैं हृदय से आयोजकों के प्रशंसा करता हूँ। यह लालबाग चर्च कैथोलिक चर्च है। इसका मुख्यालय रोम में है, इसलिए रोमन कैथोलिक चर्च इसका सही नाम है। रोम में सारी दुनिया में कैथोलिक चर्च के पूज्य गुरु, धर्म गुरु फादर फ्रांसिस हैं। ऐसे विश्व वंदनीय फादर फ्रांसिस को मेरा कोटिशः नमन। जब कोई संगठन, समाज, धर्म, शिक्षा और स्वास्थ्य से जुड़ता है तो वह बड़ी आसानी से जन सामान्य में अपना परिचय बढ़ा लेता है। यही कारण है कि आज Jagdalpur की जनता निर्मल विद्यालय, दीप्ति कॉन्वेंट, विद्या ज्योति और ज्ञानोदय स्कूल में अपने बच्चों को भर्ती कराकर निश्चिंत होते हैं। कैथोलिक चर्च द्वारा संचालित एम पी एम हॉस्पिटल आज Jagdalpur की पहचान बना हुआ है।
मैंने अनुभव किया कि इन संस्थाओं में नन्स, सिस्टर्स, ब्रदर्स, मदर या फादर, जिनको भी जो काम दिया जाता है, या ये कहूँ कि जो भी जो काम स्वीकार करते हैं उस काम को अपने कर्तव्य बोध से पूरा करते हैं। और जब किसी काम में कर्तव्य बोध शामिल हो जाता है तो व्यक्ति अपनी योग्यता का सर्वोत्तम प्रयोग करता है, जिससे कार्य अच्छा होता है। अच्छा कार्य सभी को भाता है। यहाँ कैथोलिक चर्च पूरे संभाग में, दूर दराज इलाके में भी, छोटे छोटे गांवों में भी अपनी शिक्षा और स्वास्थ्य की सेवाएं उपलब्ध करा रहा है। ये बड़ी प्रसन्नता की बात है। मैंने अनुभव किया कि कैथोलिक चर्च न केवल शिक्षा और स्वास्थ्य में अग्रणी है, बल्कि वह सामाजिक और धार्मिक सद्भाव में भी अनेक ऐसे कार्य करता है जो लोगों की याद में बने रहते हैं। कुछ दिनों पूर्व क्राइस्ट कॉलेज में दिवाली मिलन समारोह हुआ था। मुझे भी उस कार्यक्रम में सम्मिलित होने का अवसर मिला था। उस कार्यक्रम की भव्यता आज भी मुझे याद है। यह एक सामाजिक सौहार्द का, सामाजिक सद्भाव का उदाहरण है। इसी प्रकार धार्मिक सद्भाव के लिए विगत दिनों निर्मल विद्यालय में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था। उसमें सब धर्मों के गुरुओं को, सब धर्मों के विद्वानों को आमंत्रित किया गया था। ऐसे कार्यक्रम लोगों को परिचित होने और सीखने का अवसर प्रदान करते हैं।
इनसे हम दूर दूर बैठे रहते हैं तो किसी भी धर्म या समाज के विषय में हमारी जो धारणा रहती है वही बनी रहती है। लेकिन जब हम किसी से समय समय पर मिलते रहते हैं तो हमें उनकी बातें पता चलती हैं और हमारी भ्रांतियां दूर होती हैं। सामाजिक सद्भाव और धार्मिक सद्भाव के लिए मैं तो चाहता हूँ, क्योंकि मैं धर्म सर्वधर्म समाज से जुड़ा हुआ हूँ, इसलिए मैं तो चाहता हूँ कि प्रत्येक समाज और धर्म ऐसे ऐसे अवसर ढूंढे जब सभी समाज और धर्मों के लोगों को एक मंच पर एकत्रित किया जा सके। यह कार्य कैथोलिक चर्च बड़ी खूबी से निभा रहा है, इसलिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी ये भावना निरंतर बनी रहे और दूसरी समाज भी उनसे सीख कर ऐसे अवसर तलाश करें जहां सभी धर्मों और समाज के लोगों को एक मंच पर एकत्रित किया जा सके। श्रोताओं ने मेरी बातें सुनी, इनके लिए इसके लिए मैं उनका हृदय से आभारी हूँ। जय।